तो pathan movie release हो चुकी है एंड सारे रिकॉर्ड्स भी तोड़ रही है। एंड भाई साहब क्या टिकट बिक रही है, मतलब कि मैंने वो मूवी पहले दिन ही देख ली थी, लेकिन भाई हर एक रिफ्रेश पे शो फुल हो रहे थे। हाँ तो मैंने film दूसरी बार संडे को भी देखी। अब क्या दूसरी बार मूवी देखने के बाद मेरा ओपिनियन चेंज हुआ एंड असल में मूवी कैसी थी वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। देखो, मैंने जब मूवी पहली बार देखी तो तब मुझे लगा कि मूवी ठीक ही है, मतलब कि ऐसी नहीं थी कि एक बार भी ना देखी जाए एंड ऐसी भी नहीं है कि इस मूवी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। हाँ, जो कि ये मूवी सिनेमा में देखने को ही बनी है, क्योंकि पूरे चार साल बाद SRK की वापस एंट्री हो रही थी तो देखना तो बनता ही था एंड उनकी हीरोपंती ही इस मूवी को चला रही है। क्योंकि हाँ, देखने में एंटरटेनिंग तो थी, क्योंकि जो भी कुछ दिखा रहे थे वो देखने में मज़ा आ रहा था, लेकिन स्टोरी एंड visuals में थोड़ा उन्नीस बीस हो गया एंड जहाँ पे action था वो लो फील नहीं दे रहा था, क्योंकि एडिटर ने बड़े अच्छे से कट लगाए थे जो कि देखने में भी अच्छे लगे एंड गलती भी ना दिखे। लेकिन अगर story की बात करूँ तो मूवी की story उतनी अच्छी नहीं थी, क्योंकि अगर इस हिसाब से देखा जाए तो SRK की Last FILM जीरो इस मूवी से भी बहुत ही अच्छी है, लेकिन उस film को ऑडियंस का उतना प्यार नहीं मिला क्योंकि कुछ नया एंड डिफरेंट ट्राई किया था। यह film ऐसी थी कि spy universe बनाने के लिए किसी न किसी को इंट्रोड्यूस करना था तो उन्होंने ये कर दिया, जैसे कि मार्वल की film Spiderman no way home, जो कि story उतनी नई एंड खास नहीं थी, लेकिन वो लोग मल्टीवर्स को इंट्रोड्यूस करना चाहते थे एंड वो लोग जानते भी थे कि ऑडियंस क्या देखना चाहती है, तो उस मूवी ने हम ऑडियंस को एंटरटेन भी किया एंड उनका काम भी हो गया। सेम ही इस मूवी के साथ है, क्योंकि Pathaan Tiger 3 में दिखेगा, जिसकी हिंट सलमान खान ने खुद दी है मूवी में, तो वो लोग इस कैरेक्टर को और भी ज़्यादा अच्छी तरीके से डेवलप करेंगे। बाकी देखा जाए तो action अच्छा था, SRK की एक्टिंग, एक्सप्रेशन एंड कॉमेडी अभी भी लाजवाब है। एंड भाई JOHN ABRAHAM, भाई उस बंदे को तो लोगों ने कितना ज़्यादा इग्नोर किया है, मतलब कि उससे ज़्यादा तारीफ SRK की बाकी हो रही है। अगर असल में देखा जाए तो जिम का कैरेक्टर Pathaan से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, लेकिन मूवी तो Pathaan के ऊपर है। एंड जिम को देख के JOHN ABRAHAM को दो कैरेक्टर की याद जरूर आएगी, एक तो धूम वाला एंड एक रेस टू वाला कैरेक्टर, क्योंकि जिम में कबीर का एटीट्यूड एंड अरमान मलिक का हरामीपन दिखेगा। वैसे अब WAR 2 आने वाली है, ऐसा रूमर है कि Jim versus Kabir, I mean Hrithik Roshan versus JOHN ABRAHAM देखने को मिलेंगे। भाई वो तो बवाल ही होगा। एंड मूवी में डायलॉग भी है कि Jim and Kabir best agent है एंड साथ में काम भी करते थे, लेकिन अगर वो लोग साथ में दिखेंगे तो उस मूवी की story शायद Pathaan से पहले की हो एंड शायद हो भी सकता है कि जिम बच गए हो, लेकिन अगर ऐसा हुआ तो मूवी का नाम WAR 2 नहीं बल्कि फास्ट एंड फ्यूरियस होगा। हाँ तो Tiger 3 में tiger के साथ pathan and Kabir भी दिखेंगे और शायद WAR 2 में तीनों को एक साथ दिखे। एक्सपेक्टेशन बहुत है एंड कहानी भी, लेकिन अभी जो भी होने वाला है वो बवाल होगा। एंड भाई साहब DEEPIKA PADUKONE and उसका बेशरम रंग, हाँ मतलब कि उन्होंने मेरा ध्यान तो खींच ही लिया था। वैसे परफॉर्मेंस की बात करूँ तो सबकी अच्छी थी, क्योंकि मूवी कई जगह पे हंसाती भी है एंड जहाँ पे सीरियस होना चाहिए वहीं पे वो टोन भी पकड़ी हुई थी। तो देखा जाए तो एक तरीके से डायरेक्शन भी अच्छा था, लेकिन कई जगह पे Pathaan वॉर मूवी की याद दिलाएगी। अब मैं गया दूसरी बार दोस्त लोगों के साथ मूवी देखने को। अब सीधी सी बात है, जब आप अपने दोस्त के साथ मूवी देखने जाते हो तो आप टाइम के लिए जाते हो, ना ही मूवी के लिए।
अब जो कि मैंने मूवी पहले भी देख ली थी तो मुझे पता था कि क्या होने वाला है एंड क्या एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। तो मैंने दूसरी बार सिर्फ मूवी को एंजॉय किया, हर एंट्री एंड धांसू डायलॉग्स पे चिल्लाया एंड सीटी भी मारी, खास करके SRK, John Abraham and Salman Khan की एंट्री पे। तब मुझे रियलाइज हुआ ये Film सिर्फ एंटरटेन के लिए बनी है एंड स्पेशली मेरे जैसे SRK के फैंस के लिए। एंड आप भी ये मूवी देखना चाहते हो तो वैसे मुझे नहीं लगता कि अभी तक किसी ने ये मूवी नहीं देखी, लेकिन अगर नहीं देखी तो मैं रिकमेंड करूँगा कि एंटरटेन होना चाहते हो तो ये मूवी थिएटर में ही देखना। कई जगह पे 19-20 होने के बाद भी मूवी एंटरटेन तो करती है। वैसे ये मूवी अमेजॉन प्राइम वीडियो पे रिलीज होने वाली है, तो आप एक दो महीने बाद अमेजॉन पर पे भी ये मूवी देख सकते हो। वैसे आपको ये Film कैसी लगी वो कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि इस Film ने बॉलीवुड को तो सेव कर ही दिया है। एंड अभी तो SRK की जवान एंड डंकी भी आने वाली है, उस मूवी के लिए कितने एक्साइटेड हो वो भी कमेंट कर देना। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं बहुत ही जल्द, तब तक के लिए बाय।